hazaribag के कटकमदाग प्रखंड के हत्था मेड़ी गांव में एक परिवार दिया बनाने का काम करके तथा डिजाइनर दिए बनाकर चाइनीज दिए को टक्कर दे रहा है तथा इस काम के लिए झारखंड सरकार के जेएसएलपीएस संस्था ने उन्हें आर्थिक मदद दी है, जिससे उनके काम में और तेजी आई है। हत्थामेड़ी गांव का रेणु देवी का परिवार दिए का काम करके अच्छी आमदनी प्राप्त कर रहा है। हमसे बात करते हुए रेणु देवी के बड़े बेटे दीपक ने बताया कि वो चाहते हैं कि उनका दिया बिके और इस दीपावली सब लोग उनका दीपक जलाएं। उनका दिया चाइनीज दिए से अच्छा है तथा जब आप हमारा दिया खरीदेंगे तो आपका और साथ में मेरा भी दिवाली अच्छा रहेगा।
hazaribag लोग के संदेश देना चाहते हैं कि आप एक बार हमारा दिया खरीद के देखिए, हर डिजाइन देंगे, चाइनीज़ से अच्छा देंगे। यही हम hazaribag वालों को बोलते हैं कि हमारा दिया खरीदिए, जलाइए, आपका दिवाली शुभ हो, हमारा दिवाली भी शुभ हो।
वहीं रेणु देवी ने बताया कि झारखंड सरकार की संस्था जेएसएलपीएस से उन्होंने पच्चीस हजार का लोन लिया था, जिससे उन्हें मिट्टी खरीदने, मशीन खरीदने और दिए को रंग रोगन करने के लिए रंग खरीदने में मदद मिली। वह चाहती हैं कि उन्हें इससे बड़ी रकम दी जाए ताकि वह इससे भी बड़ा दिए का व्यापार कर सके।
लिए पच्चीस, एक बार दस हज़ार लिए तो चुका दिए, फिर पच्चीस हज़ार लिए तो उसी से बहुत सुधार हो गया, बहुत परिवार हम लोग सुधर गए, पूंजी बढ़ गया, कारोबार भी बढ़ गया। तो ये हम लोग और लेंगे तो और बढ़ेगा आगे, तो मार्केट में सामान जाएगा तो चाइना वाला कम होगा। इसे बहुत कम कर दिए, चाइना का माल बहुत कम बिकने लगा अब दिया। दीपावली में मांग रहता मेरा ज़्यादा, हम दे नहीं पाते हैं सामान का चलते, पूंजी का चलते।
दिए थे
हाँ दिए थे, डीआईजी साहब के भी दिए, कल डीसी साहब के भी दिए, बीडीओ मैडम को भी दिए, ब्लॉक में सब जगह दिए।
वहीं घर की मुखिया और रेणु देवी के पति विश्वनाथ प्रजापति ने हमें बताया कि वह चाहते हैं उन्हें गैस सिलेंडर से चलने वाली भट्टी दी जाए, क्योंकि अब लकड़ी नहीं मिलती है, जिससे कि वह ज्यादा दिया बना सके तथा वह अपने ग्राहकों के लिए यह सुविधा देंगे कि उन्हें दिया घर तक पहुंचा दिया करेंगे।
हम सरकार से यही चाहते हैं कि हम लोग का और मशीन दिया जाए, जो जो मशीन का ज़रूरी है। और ये जो भट्ठा पकाने के लिए अब तो लकड़ी मिल नहीं रहा है, इसको गैस सिलेंडर पाइप का ज़रूरी है। और सुविधा यही देना चाहते हैं खरीदने वालों को कि अधिकतर से अधिकतर हम उसको घर में पहुँचा दें ये सब।
जेएसएलपीएस की थोड़ी सी मदद से इन्हें बड़ी आस जगी है और लोकल फॉर वोकल को सपोर्ट करने वाली सरकार सभी ने उम्मीद है तथा देखना यह है कि सरकार इनकी आगे कितनी मदद कर पाती है, जिससे कि यह परिवार अपने इस छोटे से काम को और आगे बढ़ा सके और बड़ा कर सके। Bureau report, Hazaribagh updates.